रेहाना और Ravi की शादी के बाद Ravi के पास कुछ नहीं था।
रेहाना, तुमने मुझसे शादी करके एहसान किया है। मुझसे ज़्यादा तो तुम कमाती हो।
अरे तो क्या हुआ? एक दिन आएगा Ravi कि तुम खूब पैसा कमाओगे। मुझे तुम पर पूरा विश्वास है। Ravi और रेहाना खुद को स्टैंड करने के लिए पूरी मेहनत करते।
रेहाना, मैं नौकरी नहीं करना चाहता हूँ।
तो कोई बात नहीं, मैं नौकरी करके घर चलाती हूँ, तुम बिज़नेस सेट करने की कोशिश करो। एक दिन।
रेहाना, तुम जानती हो, मैंने जो विज्ञापन बनाने वाली कंपनी खोली थी ना, उसे बड़ी ब्रांड का ऑफ़र आया है। अब हम लोगों के दिन प्यारे न्यारे हो गए हैं।
<laughs> मैं जानती थी Ravi कि एक दिन तुम सेटल हो जाओगे। Ravi का काम अच्छा चल जाता है। एक दिन वो रेहाना से कहता है,
रेहाना, अब हम लोगों का बच्चा भी हो गया है। बहुत छोटा है वो। उसका ख्याल कैसे रखेंगे हम?
कैसे क्या? मैं गाँव से माँ को लेकर आ जाती हूँ। नौकरी से हाफ़ डे ले लिया करूँगी। अभी तो वो छोटा है, स्कूल जाने तक मैं मैनेज कर लूँगी।
देखो रेहाना, मैं अब अच्छा कमा रहा हूँ। तुमको नौकरी करके परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है।
अरे कैसी बात कर रहे हैं? मैं अपनी लगी लगाई नौकरी कैसे छोड़ दूँ? और मैंने तो सुना है हम लोगों को कुछ ही महीनों में सरकारी नौकरी मिल जाएगी।
<laughs> सरकारी नौकरी में कितना कमा लोगी? उतने में तो मैं ड्राइवर रख लूँगा।
रेहाना को Ravi की बात का थोड़ा बुरा तो लगता है। कम से कम मेरी नौकरी की इतनी बेइज्जती मत करो। भूल गए, इसी नौकरी के बदौलत तुमने अपना बिज़नेस खड़ा किया है।
<laughs> अरे वो तो मैं किसी के भरोसे भी कर लेता। देखो, अपने बच्चे को संभालो, घर का काम करो। अब बाहर जाती तुम अच्छी नहीं लगती हो।
रेहाना Ravi के कहने पर नौकरी तो छोड़ देती है, लेकिन अब बड़े से घर में उसकी कीमत किसी नौकर से कम नहीं होती। एक दिन Ravi का दोस्त आता है।
भाभी, हम लोग तो आपको तब से जानते हैं जब से आप लोग शादी होकर इस शहर में आए थे। आपकी बदौलत ही सारा बिज़नेस खड़ा हुआ है। ये किस्मत तो आप ही की है भाभी।
हाँ हाँ भाई, हमारी मेहनत तो कुछ है ही नहीं।
अरे होगी, लेकिन भाभी की किस्मत के आगे कुछ नहीं।
दोस्त वहाँ से चला जाता है, लेकिन Ravi का गुस्सा सातवें आसमान में होता है।
<laughs> देखा कैसे बोल रहा था? अरे बिल्कुल अच्छा आदमी नहीं है ये।
कैसी बात कर रहे हैं आप? प्रशांत भैया तो बहुत अच्छे इंसान है Ravi. कैसे उन्होंने हमारे मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया था।
अरे था पैसा तो साथ दिया, नहीं तो कौन पूछता है?
Ravi का व्यवहार पैसा आते ही अलग हो गया। वो बंदे को बंदा नहीं समझता। घमंड से घिरे Ravi ने तो एक दिन हद ही कर दी।
रेहाना, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकता हूँ।
क्या? क्या बकवास कर रहे हो Ravi? क्या कहना चाहते हो? और क्यों नहीं रह सकते तुम मेरे साथ?
देखो, मुझे कोई और पसंद है और उसने साथ रहने पर बस यही शर्त रखी है कि मुझे तुम्हें तलाक देना होगा।
रेहाना, जो कि एक स्वावलंबी महिला थी, उसने बिना देर किए Ravi को कह दिया, कोई इश्यू नहीं, मुझे पैकिंग में चार दिन का वक्त लगेगा, लेकिन तब तक मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूँगी। चार दिन के लिए तुम कहीं और शिफ्ट हो जाओ, मैं घर से निकलूँगी तो बता दूँगी। Ravi घर छोड़कर चला जाता है। रेहाना को दुख होता है, वो रोती है, लेकिन व्यवहार से स्ट्रांग रेहाना को पति के वापस आने का और उसे सबक सिखाने का पूरा भरोसा था। फिर एक दिन,
अरे शुशिका, कब शादी करोगे तुम मुझसे?
यार मैंने तो सोचा था तुम शादी से पहले मुझे विदेश लेकर जाओगे, महँगी कार दिलाओगे।
अरे सब दिला दूँगा, लेकिन पहले मुझसे शादी तो कर लो।
हाँ हाँ क्यों नहीं। आ, मैं कुछ दिनों के लिए अपने मम्मी पापा के पास जा रही हूँ और लोगों से अपनी शादी की बात करूँगी।
अरे शुशिका, कैसे रहूँगा मैं तुम्हारे बिना?
<laughs> अब तो शादी ही होने वाली है हम लोगों की। <laughs> शुशिका Ravi को छोड़कर चली जाती है। Ravi घर आता है, जहाँ रेहाना को ना पाकर उसे सब अजीब लगता है।
घर तो रेहाना के बिना कुछ नहीं है, बच्चे की याद भी आ रही है। चलो एक वीडियो कॉल कर लेता हूँ।
Ravi रेहाना को वीडियो कॉल करता है, लेकिन रेहाना फोन नहीं उठाती। रात को सोते वक्त
मन कर रहा है मुन्ने को गले लगा लूँ। चलो कोई ना, शुशिका से शादी के बाद मेरे और भी बच्चे होंगे।
अगले दिन Ravi ऑफिस जाता है, जहाँ टीना खड़ी होती है। सर, आपने अपने नए ऐड के लिए मॉडल की रिक्वायरमेंट डाली थी ना, मैं उसी के लिए आई हूँ। Ravi टीना को देखकर खुश हो जाता है।
अब शादी हो गई है तुम्हारी?
नहीं सर, बस अच्छा सा हैंडसम और अमीर लड़का देख रहे हैं मेरे मम्मी पापा। Ravi के दिमाग से तो टीना को देखकर शुशिका का ख्याल भी खत्म हो जाता है।
अरे यार, ये लड़की मिल जाए कितनी सुंदर है। शुशिका तो इसके आगे कुछ नहीं है। आ, अब <laughs> क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि मुझसे मिलकर तुम्हारी ये खोज खत्म हो गई है?
<laughs> आप ना, आप तो दो बच्चों के पापा लग रहे हैं।
अरे नहीं नहीं, मेरी शादी तो हुई थी, लेकिन बीवी को किसी और से प्यार था, मुझे छोड़कर चली गई।
खैर, टीना की दोस्ती Ravi से हो जाती है, लेकिन एक महीने बाद शुशिका Ravi के पास वापस आती है। मेरे मम्मी पापा तुमसे मिलना चाहते हैं, लेकिन उन लोगों को ये मत बताना कि तुम पहले से शादीशुदा हो, और हाँ, शादी से पहले अपनी सारी प्रॉपर्टी तुमको मेरे नाम करनी होगी।
<laughs> अरे पागल, अब मैं तुमसे शादी ही नहीं करना चाहता। भला ऐसी लालची औरत से कौन शादी करेगा?
तभी वहां टीना आ जाती है। Ravi, ये पागल सी औरत कौन है?
<laughs> देखो तुमने ही कह दिया ना पागल, तो पागल ही है। पता नहीं कौन है, कह रही है शादी कर लो, लेकिन शादी से पहले अपनी सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दो।
हम्म, बोल तो सही रही है। वैसे तुम जानते हो मेरी एक सहेली है, उसके पति ने उसे पैसा आते ही छोड़ दिया, जबकि उसको खड़ा करने वाली ही मेरी सहेली थी। और मुझे भी भरोसा नहीं है। अगर मैं भी तुमसे शादी करूंगी तो तभी जब तुम मेरे नाम अपनी सारी प्रॉपर्टी कर दोगे।
अरे हाँ हाँ, क्यों नहीं, बिल्कुल कर दूंगा।
Ravi और टीना की शादी की तारीख तय हो जाती है। वो अपनी सारी प्रॉपर्टी के कागज लेकर शादी वाली जगह पर पहुंचता है, लेकिन वहां टीना आती नहीं। Ravi टीना को मैसेज करता है, कहाँ हो? सॉरी, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती, मुझे तुमसे भी ज्यादा पैसे वाला मिल गया। Ravi को गुस्सा आ जाता है। वो गुस्से से सारा डेकोरेशन तोड़ रहा होता है कि वहां रेहाना आ जाती है। सर क्या हो गया? क्या डेकोरेशन पसंद नहीं आई आपको?
तुम तुम यहाँ क्या कर रही हो?
मैं यहाँ की डेकोरेटर हूँ। क्या आपको पसंद नहीं आई यहाँ की सजावट? Ravi दौड़कर रेहाना के गले लग जाता है।
मुझे माफ कर दो रेहाना।
Ravi रेहाना के गले लग जाता है और रेहाना टीना को thanks का मैसेज करती है।